सो हे गाइस, क्या हाल और भाई, तो आज हम लोग फिर से एक बार खेल रहे हैं GTA 5। तो आप लोग को याद होगा लास्ट वाले एपिसोड में हम लोगों ने यार फाइनली गाइस डॉन के साथ डील कर ली है। पहले उसने डील के बहाने हमें मारने के लिए बुलाया था, भाई तगड़ा प्लान बनाया था, पर अभी फाइनली गाइस हमारी उससे डील हो चुकी है। गाड़ी के बदले उसने एफआईबी को हमारे पीछे से हटा दिया है। हम लोगों ने उसे बोला था कि पहले तू एफआईबी को हटा, गाड़ी मैं तेरे को बाद में दूंगा। तो आज मुझे उसे गाड़ी और वो बैग रिटर्न करने और फाइनली गाइस एफआईबी का केस हमारे ऊपर से हट गया। मुझे नहीं पता गाइस डॉन ने ये काम कैसे किया है, पर अभी हम लोग एकदम सेफ है। तो गाइस बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है, इसलिए वीडियो को पूरा देखना, वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और चैनल पर नए तो चैनल को यार सब्सक्राइब करो ऐसी बढ़िया बढ़िया वीडियोस के लिए। बाकी यार अभी ना मैकेनिक यहाँ आ रखा था, तो यार देखो मैंने काफ़ी टाइम पहले इसको अपनी बाइक दी थी मॉडिफिकेशन के लिए। तो मैकेनिक का मेरे पास call आया कि भाई जो तुम्हारी super Duke है ना वो पूरी मॉडिफाई हो चुकी है, आप लोग एक बार गाड़ी को देखो।
The VA hospital's sending me new meds this week. Screw you.
मैंने इसके अंदर कलर वगैरह भी चेंज करवा दिया एंड गाड़ी के अंदर ना काफ़ी ज़्यादा मॉडिफिकेशन करवाई है एंड अभी मुझे ये बाइक बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रही है। आप लोग मुझे कमेंट करके बताना है कि आप लोग को ये वाली बाइक कैसे लगी। मैंने payment वगैरह कर दिया है इसको और मैं आप लोग को एक बार बाहर निकाल के दिखाता हूँ।
You must have seen those blimps last night. Israeli design for sure. Screw you.
handle वगैरह पूरा चेंज करवा दिया है, लाइट देखो, पीछे देखो मडगार्ड हटा दिया है भाई, बहुत ज़्यादा तगड़ी कर दिया है, टेल लाइट भी लगवा रखी है, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया। अभी मुझे ये गाड़ी पहले से ज़्यादा पसंद आ रही है एंड ब्लैक कलर में बहुत ज़्यादा तगड़ी लग रही है। तो एक काम करते हैं गाइस, फटाफट से गाड़ी को निकालते हैं। और हाँ, मैं अभी सीधे लूना के पास जा रहा हूँ क्योंकि सबसे पहले हमें काम क्या करना है, सबसे पहले वो बुलेट प्रूफ ट्रक और वो बैग ना हमें डॉन के मेंशन पे पहुंचाना है। उसके बाद गाइस हमारा और डॉन का भाई काम खत्म है। पर मुझे पता है डॉन ऐसे पीछा नहीं छोड़ेगा, हमें थोड़ा बहुत संभल के तो रहना ही पड़ेगा। एंड तुम लोग चेक करो गाइज, अभी बाइक चलने में और ज़्यादा बढ़िया लग रही है। हाँ, मैं ज़्यादा तेज नहीं भगा रहा हूँ, थोड़ी मॉडिफिकेशन हुई है ना, एक दो दिन चलाने के बाद थोड़ी हम लोग भगाएंगे इसे, पर फिर भी स्पीड 130 150 तो मैं चलाने ही वाला हूँ। तो अभी गाइस मैं बाइक को भगाते भगाते यार लूना के पास पहुंचने वाला हूँ। लूना से मेरी बात हुई थी तो उसने उस ट्रक को एक गराज के अंदर खड़ा कर दिया है। तो मैंने उसको बोला ठीक है, मैं बस कुछ ही देर में तेरे पास पहुंचा। ओके गाइज ये रही वो लोकेशन। तो एक काम करते हैं, फटाफट से अपन लोग बाइक को रोकते हैं। एंड यहाँ देखो गाइस विली मार के मैंने रोकी है, वो खड़ी है देखो सामने। एक काम करते हैं, फटाफट से चल के उससे बात करते हैं। ओके लूना, तो वो ट्रक कहाँ पे खड़ा है? ट्रक और बैग एकदम ठीक है ना? ओके तो हाँ ठीक है, अभी उसको लेकर चलना है अपने को, डॉन के मेंशन पे जाना है, डील हो चुकी है। ठीक है, तो एक काम कर, मैकेनिक की गराज में से निकाल। बोल रही है कि मैकेनिक का जो सामने गराज है ना वहां पे खड़ा करा रखा है। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं बाइक को स्टार्ट करता हूँ, आ जाओ फटाफट से, वो गाड़ी को निकाल लेगी और मैं सीधे लॉस सैंटोस जाने वाला हूँ। पर गाइज मैं आप लोग को एक चीज़ बता दूं कि मैं डॉन के खुद मेंशन पे नहीं जाऊंगा, मैं लूना को भेजने वाला हूँ, पर मैं दूर से नजर रखूंगा ताकि कोई गड़बड़ी ना हो जाए। वो देखो गाइस सामने गराज के अंदर से ट्रक को निकाल रही है। एक काम करते निकलते यार, लूना को देखो सिटी का रास्ता तो पता ही है, वो अपने आप लेकर आ जाएगी। तो फटाफट से काम करते गाइस, अपन लोग बाइक को दौड़ाते हैं। एंड तुम लोग यहाँ देखो भाई फुल एक सेकंड, ओ भाई फिर एक्सीडेंट होते होते बचा। और वो देखो पीछे लूना भी आ रही है। तो फटाफट से गाइस बाइक को भगाते हैं और जल्दी से चलते हैं सिटी की तरफ। और अभी ना स्पीड काफ़ी ज़्यादा तगड़ी भाग रही है भाई गाड़ी की, गाड़ी बहुत ही ज़्यादा सही चल रही है। तो अभी हम लोग यार बाइक को भगाते भगाते गाइस डॉन के मेंशन पे पहुंचने वाले हैं। देखो मैं मेंशन पे एकदम सामने नहीं जाऊंगा, और वो देखो लूना भी ट्रक को लेकर आ रही है। मैंने साइड में रोकने वाला हूँ, मेंशन के बगल में जो घर है ना, मैं वहीं पे बाइक को साइड में लगा लूंगा। वो देखो गाइस डॉन का सामने मेरे को मेंशन नजर आ रहा है एंड सिक्योरिटी भी नजर आ गई भाई। मैरी वेदर के बंदे आ चुके हैं, मैं आ रहने वाला हूँ। लूना कहाँ गई? वो सामने गाइस लूना खड़ी है, अभी यहाँ पर आ जाएगी। लूना को मैंने बोल दिया कि तू ट्रक को ना एकदम सामने गेट पर खड़ी करके आ जा, बाकी गाइस अपना काम हो जाएगा। मैं एकदम इस साइड से देखूं क्या? ओके लूना शायद गाइस पहुंच चुकी है। वो देखो ट्रक को लेकर पहुंच चुकी है। बाकी लोग चेक वगैरह कर लेंगे, हमारी यही डील हुई थी। बाकी मेरे पास वेपन वगैरह है। देखो डॉन से अपना मैटर खत्म नहीं हुआ है, बस डॉन के साथ डील हुई है। मुझे पता है डॉन मानने वाला नहीं है भाई, वो कुछ ना कुछ ज़रूर करेगा बदला लेने के लिए। इसीलिए ना गाइज हमें अलर्ट रहना पड़ेगा हमेशा के लिए, जब तक डॉन से मैटर ना खत्म हो जाए। ओके लूना गाइज इन्हें बोल रही है कि चेक कर लो। ठीक है मैं बाइक को स्टार्ट करता हूँ, जैसे लूना आएगी हम लोग यहाँ से निकलने वाले हैं कि ज़्यादा देर तक नहीं रुक सकते। बहुत से गाइज लूना आ रही है, लूना जल्दी से भाग कर आ, जल्दी से बैठ, फटाफट से निकलना होगा। बहुत सही गाइस लूना जल्दी जल्दी बैठ यार। तो अभी गाइस मैंने लूना को बैठा लिया। अभी एक काम करते हैं, फटाफट से अपनी बाइक को भगाते हैं, जल्दी से निकलते हैं। देखो डॉन से अपने को बच के तो रहना पड़ेगा भाई, डॉन से संभल के रहना होगा। ऐसा नहीं है कि डॉन से हम लोग छुपने वाले हैं। अगर डॉन ने कोई पंगे लिए तो पीछे गाइज हम लोग भी नहीं हटेंगे, अटैक तो हम लोग भी करेंगे। पूरी टीम को मैंने रेडी होने के लिए बोल दिया है कि हमेशा हमें अलर्ट रहना। और गाइज हमें ना नया घर भी ढूंढना पड़ेगा, कोई छोटा मोटा टेम्परेरी घर, क्योंकि अगर हम लोग फार्म हाउस पर रहे, डॉन को हमारे घर के बारे में पता है, वो वहाँ पे अटैक वगैरह करा सकता है। और क्या पागल बंदा है ये, हद है यार। बाकी गाइज मैं अभी सीधे निकल रहा हूँ डॉग की तरफ, वहां से मैं अपनी थार को लेकर आने वाला हूँ। लूना को मैंने बोल दिया है कि तू बाइक लेकर आ जाना। देखो डिफेंडर तो हम लोगों ने वहां से मंगवा ली थी, पर थार गाइज अभी भी वहीं पे खड़ी है, तो थार को लेकर आना है एंड उसके अंदर पैसे भी हैं। तो सनी को मैंने बोल दिया था, सनी कह रहा है कि भाई चले जाओ, लॉक वगैरह खुला हुआ मिलेगा, उसका जो जान पहचान का बंदा है ना वो वहाँ का लॉक ओपन कर देगा। तो गाइस सीधे डॉग की तरफ चलते हैं, अपनी थार लेकर आते हैं, काफ़ी टाइम से वहाँ पे खड़ी हुई है एंड साथ में अपने को पैसे भी लेकर आने हैं, तो फटाफट से चलते हैं। तो अभी मैं यार अपनी बाइक को भगाते भगाते डॉग की तरफ आ चुका हूँ। और गाइज मैंने लूना को समझा दिया है कि यार मैं डॉग पे जा रहा हूँ, वहाँ से मैं थार को उठाऊंगा, उसके बाद तू बाइक को लेकर सीधे ना यार अपने होटल में चले जाना। ये अभी ना एक होटल में रह रही है और जैसे ही घर का इंतजाम होगा ना तब मैं इसे कॉल करूंगा, क्योंकि हम लोग अपने पुराने घर पे नहीं जा सकते यार। ये लोग पुराने घर पे जाने की बात कर रहे हैं। गाइज अगर हम लोग वहां जाते हैं ना तो डॉन के बंदे पीछा करते करते वहां तक आ सकते हैं। तो कुछ दिनों तक तो हम लोग को अलर्ट रहना पड़ेगा, उसके बाद चाहे तो हम लोग अपने घर पे जा सकते हैं। और एक मिनट भाई, वो वेयर हाउस सामने ही है ना, हाँ वो रहा सामने। ओके तो मैं लूना को पहले यहाँ से भेज देता हूँ, उसके बाद थार लेकर जाता हूँ। तो लूना एक काम कर, तू इस बाइक को ले और सीधे होटल पे निकल जा, कोई भी काम रहेगा तो मैं तेरे को कॉल करूँगा, ठीक है ना? ओके तो ठीक है, फटाफट से निकल जा तू। बहुत से तो गाइस मैंने इसको समझा दिया, ये बाइक लेके यहाँ से निकल जाएगी। गेट तो गाइस इसका पहले से ही खुला है और वो देखो गाइस सामने अपनी थार खड़ी हुई है, क्या लग रही है यार। मतलब इतने टाइम से हम लोगों ने इसको यहीं पे खड़ा कर रखा था एंड सनी ने आके चेक भी किया था, तो पैसे वगैरह गाइस इसकी जो सीट है उसके नीचे ही है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। फटाफट से इसको निकालते हैं एंड इसकी तो कुछ अलग ही बात है भाई, बाइक चलाने में देखो एक अलग मज़ा आता है, पर जो अपनी थार है ना गाइस, एक तो four by four full modified, इसको चलाने में एक अलग ही मज़ा आता है। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको इस साइड से लेकर चलते हैं यार, इसको तोड़ना ही पड़ेगा, सुबह के टाइम यहाँ पर कोई है नहीं। एक मिनट यार, मैं गलत रास्ते से क्यों आ जाता हूँ हर बार। चलो कोई दिक्कत नहीं है, मेरे को थोड़ा देख कर चलाना पड़ेगा, सामने से अचानक गाड़ियाँ ना आ जाए। तो मैं एक काम करता हूँ, फटाफट से यहाँ से निकलता हूँ। एंड मैं सोच रहा हूँ ना सीधे अपने कार शोरूम की तरफ चलते हैं, क्योंकि सन्नी भी वहाँ पे गया है। काफ़ी दिनों के बाद गाइज हम लोग अपने कार शोरूम को ओपन करने वाले हैं, तो चल के तो देखते हैं वहाँ पे चल क्या रहा है। तो अभी मैं यार अपनी थार को लेकर गाइस कार शोरूम की तरफ पहुंचने वाला हूँ। जल्दी से चल के देखते हैं कि यार कार शोरूम चल कैसा रहा है भाई। एक तो इतना टाइम हो गया ना कार शोरूम की साफ सफाई करवानी है, और यहाँ देखो यार इस एरिया में ना गाइस हमेशा ट्रैफिक रहता है यार, मेरे को साइड से जाना पड़ेगा, ट्रैफिक रूल तोड़ने ही पड़ते हैं यार, कोई ऑप्शन नहीं है। वो देखो सामने भी भाई इतना ज्यादा ट्रैफिक, पर कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से तो क्या कर रहा है ये बंदा, हद है भाई, कहाँ से गाड़ी मोड़ के ले जा रहा है। चलो कोई दिक्कत नहीं है, फटाफट से इसे पार्किंग में लेकर चलते हैं। और वो देखो गाइस सामने ही सनी खड़ा है एंड अपनी डिफेंडर भी खड़ी है, तो फटाफट से इससे बात करते हैं चल के। अबे यहाँ क्यों खड़ा है, कार शोरूम ओपन नहीं किया क्या तूने?
अरे यार एक पता है बहुत बड़ी दिक्कत होगी, मैं अभी तुम्हें ही कॉल करने वाला था।
क्या दिक्कत हो गई अब,
वो देखो पीछे कार शोरूम देखो एक बार।
क्या हो गया भाई? अब ये गार्ड कहाँ है?
गार्ड का नहीं पता मुझे, और अंदर जितनी भी गाड़ियां लगी थी ना।
अबे गाड़ियां कहाँ चली गई, तूने शिफ्ट करवा दी क्या कहीं पे?
नहीं, शिफ्ट विफ्ट कुछ नहीं कराई मैंने, अच्छे से सारे डोर्स इसके लॉक करके गया था, शटर भी लगाया था। पर यहाँ जब मैं आया तो गाड़ियां ही गायब है सारी की सारी।
ठीक है, और तूने सीसीटीवी कैमरा चेक किए?
हाँ मैंने सीसीटीवी कैमरा चेक किया, ये काम ना ये गैंग वालों का है, जो पीछे गैंग है ना।
अबे यार ये क्या सीन हो गया, तूने डोर वगैरह अच्छे से चेक नहीं किए थे, लॉक है नहीं है?
अरे मैंने पता है सब कुछ लॉक किया था, पता नहीं इन लोगों ने डोर को कैसे अनलॉक कर लिया। और काफी टाइम से शोरूम बंद था ना, इसलिए लग रहा है इन लोगों ने गाड़ी वगैरह सब चोरी करके ले गए इधर से।
भाई ये तो बहुत तगड़ा सीन हो गया, हमारी बहुत तगड़ी इन्वेस्टमेंट लगी थी गाइस कार शोरूम को ओपन करने में। हद है गाइस, ये क्या सीन हो गया।
एक भी गाड़ी नहीं है मतलब यहाँ पे।
एक भी गाड़ी नहीं, मेरी जो पर्सनल कार थी वो भी मैंने यहीं गराज में लगाई थी, वो तक ले गए ये लोग।
अबे यार ये क्या सीन हो रहा है गाइस, एक एक करके प्रॉब्लम आ रही है। पहले एफआईबी का चक्कर हुआ, फिर डॉन से पंगा हो गया, और अब ये गैंग वालों ने हमारी सारी की सारी गाड़ियां चोरी कर ली। यार एक तो इतने टाइम से देखो कार शोरूम बंद था, और इस वाले कार शोरूम में एक प्रॉब्लम है कि ग्लासेस लगे हैं, तो भाई जो गैंग वाले होंगे उनने आसपास देखा होगा कि कोई इतने टाइम से आ नहीं रहा है, गार्ड्स भी नहीं आ रहे होंगे, इसीलिए इन लोगों ने इस चीज़ का फ़ायदा उठाया और यहाँ से सारी की सारी गाड़ियाँ चोरी कर ली। हद यार, एक मिनट, पहले तो मैं इस गैंग वाले निपटा रहा हूँ इसकी, तो निकल यहाँ से। यहाँ देख रहे हो ना, यही लोग हैं, इनमें से पक्का किसी का काम होगा। वहाँ देखो कुछ लोग वहाँ पे भी खड़े हैं। एक मिनट गाइस, अभी पहले मैं इन लोगों की तुड़ाई करता हूँ। एक सेकेंड, गाड़ियाँ तो मैं वापस लेकर आऊँगा, इनमें से किसी बंदे का काम होगा। निकल यहाँ से। एक सेकेंड, इसकी दो भाई बजाने वालों गंदी तरीके से भाग कर है। एक सेकेंड, भगा भगा के गंदी तरीके से पीटने वालों इन सबको मैं, कोई नहीं बचेगा। चाहूँ तो गाइस मैं गोली, एक मिनट, कहाँ भाग रहा है, निकल यहाँ से। एक सेकेंड, इसकी तो दिमाग खराब हो रहा है मेरा, निकल यहाँ से। ये कौन आ गया? एक मिनट गाइस, ये गैंग वाले ही है ना आसपास वाले। एक मिनट, पहले तो इन्हें निपटाना पड़ेगा। वो देखो तुम लोगों की कमी थी, वो भी आ गए। निकल यहाँ से, बच गया, निकल तेरी तो। जितने भी ये गैंग वाले आ रहे हैं ना, पहले तो गाइस मैं इन्हें निपटाता हूँ। आसपास ना देखो पूरा गैंग का एरिया, मैंने आप लोग को बोला था ना, यहाँ पे एक ही चीज़ की दिक्कत है, ये पूरा का पूरा एरिया गैंग वालों का है। हमें को समझ में नहीं आ रहा करूँ तो करूँ क्या। पहले गाइस पता करना पड़ेगा कि आखिरकार ये किस गैंग का काम है, उसके बाद जाकर उनसे बात करनी पड़ेगी। देखो प्यार से तो ये लोग नहीं मानने वाले, कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। पहले मैं काम करता हूँ, इस लैला को कॉल करता हूँ और उससे पूछता हूँ, शायद वो हमारी कुछ हेल्प कर पाए, क्योंकि गाड़ियाँ चोरी हुई है तो शायद पुलिस वाले इसमें हमारी कुछ मदद करे। सो, अभी मेरी मिस लैला से यार बातचीत हो गई हो गाइस। मुझे पता लगा है कि भाई मिस लैला कुछ ही दिनों में लॉस सैंटोस आने वाली है और उसने अभी हमारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बता दिया है। बोल रही है कि पहले गैंग के पास मत जाओ, पहले लॉस सैंटोस के पुलिस स्टेशन जाओ, वहां जाकर बात करो, इस मामले में पुलिस तुम्हारी मदद करेगी। तो ये चीज़ तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। देख सन्नी, अभी मेरी मिस लैला से बात हुई है, वो बोल रही है पुलिस स्टेशन जाकर कंप्लेन वगैरह करो, शायद गाड़ियाँ हमें आसानी से मिल जाए। तो चले पुलिस स्टेशन।
हाँ हाँ पुलिस स्टेशन चलते हैं। और अभी पता है मेरे पास कॉल भी आया था एक बंदे का।
किसका कॉल आया तेरे पास?
तुम्हें याद है जहाँ से सिक्योरिटी गार्ड तुम लेकर आए थे?
हाँ हाँ मेरे को याद है।
उसी एजेंसी से कॉल आया था मेरे पास, और जो सिक्योरिटी वाले हम लोग ने यहाँ लगाए थे पीछे।
हाँ हाँ जो तीन चार सिक्योरिटी वाले लगाए थे, क्या हुआ भाई, वो आए क्यों नहीं?
हाँ वो पता है किस लिए नहीं है, क्योंकि ये जो गैंग वाले हैं ना, इन लोगों ने पता है उन सबको मार दिया।
अबे यार तभी तो मैं बोलूँ, चला कोई दिक्कत नहीं है, गैंग वालों से गाइस बाद में निपटेंगे, पहले हमें पुलिस स्टेशन जाना पड़ेगा, कंप्लेन लिखानी पड़ेगी, क्योंकि हमारी गाड़ी चोरी हुई है और गाड़ियाँ देखो चोरी की नहीं थी तो कोई प्रॉब्लम भी नहीं होनी चाहिए। सीसीटीवी कैमरा भी है हमारे पास, फुटेज भी है, प्रूफ है हमारे पास यार कि गैंग वालों ने गाड़ियाँ चोरी की है। तो एक काम कर, फटाफट से गाड़ी में बैठ जल्दी से चलते हैं गाइस, एक ही गाड़ी में जाने वाले हैं। बहुत सही। और अगर पुलिस ने काम नहीं किया ना तो गाइस ये काम मैं खुद करने वाला हूँ, मैं गैंग से डरता नहीं हूँ, बस मुझे लॉस सैंटोस में कोई पंगे नहीं चाहिए थे। बाकी देखो एफआईबी ने अभी पीछा छोड़ दिया है, ये तो तुम लोग को पता लग ही गया है, क्योंकि एफआईबी ने अगर पीछा नहीं छोड़ा होता तो अब तक वो लोग मेरे को अरेस्ट करने आ जाते, अब तक कोई भी नहीं आया है। बाकी गाइस पुलिस स्टेशन के अंदर देखो मैं तो नहीं जाने वाला, मैं सन्नी को ही भेजूंगा, क्योंकि पुलिस वालों का भाई कुछ कह नहीं सकते कि ऐसा ना हो मुझे ही अरेस्ट कर ले। तो पहले एक काम करते हैं, फटाफट से लॉस सैंटोस के पुलिस स्टेशन में चलते हैं और चल के अपनी कंप्लेन लिखाते हैं। तो अभी मैं यार अपनी गाड़ी को भगाते भगाते गाइस लॉस सैंटोस के पुलिस स्टेशन पहुंचने वाला हूं। और वैसे देखो पुलिस स्टेशन बहुत सारे हैं, पर ये सबसे बड़ा है तो इसीलिए हम लोग यहाँ पर आए हैं। यहाँ शायद गाइस अपना काम हो जाए। वो देखो कोई पुलिस वाला भी जा रहा है, तो एक काम करता हूँ गाड़ी को यहीं पे लगाता हूँ। आजा सनी फटाफट से बाहर आ जाओ। देखो मैं अंदर नहीं जाने वाला, बट मैं यहीं पे रहूँगा।
हम्म।
अगर कुछ भी गड़बड़ी होती है ना, या फिर पुलिस वाले बात नहीं मानते हैं, तो गाइस मैं सोच रहा हूँ कि मैं लैला को फ़ोन करें क्या। एक काम कर, तू अंदर जा, जाकर बातचीत कर और जाकर कंप्लेन लिखा, पूरी बात बता देना उन्हें कि आखिरकार चल क्या रहा है भाई। हमारे पास प्रूफ है कि गैंग ने गाइस हमारी गाड़ी चोरी की है, ज़्यादा कुछ दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए। वो देखो पुलिस वाले क्राइम वगैरह खत्म करने जा रहे हैं, ऐसी बस कोई बंदा हमारी मदद कर दे, फिर गाइस हमारा काम हो जाएगा। तो गाइस अभी करीब आधा घंटा हो चुका है, सन्नी यार अभी भी अंदर गया है। पहले वो एक बार बाहर आया था, फिर पता नहीं यार क्या फ़ोन में कर रहा था, एंड अचानक से वो फिर से अंदर चला गया। मुझे वो सामने गाइस काउंटर पे खड़ा हुआ नजर तो आ रहा है, और वो देखो गाइस वो वहां से आ रहा है। मुझे लगता है गाइस अपना काम हो गया शायद। ओके एक काम करता हूँ, साइड में खड़ा हो जाता हूँ, साइड में उसका इंतजार करता हूँ, क्योंकि पुलिस वालों के सामने ना बात करके कोई फ़ायदा नहीं। एक काम करता हूँ गाइस गाड़ी के पास ही चला जाता हूँ, यहाँ पे वो आ जाए। वो देखो आ तो रहा है यार, बातचीत करते हैं। क्या बात हुई, क्या हुआ भाई,
यार पता है बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई है अपने को।
अब क्या हो गया भाई, पुलिस वालों से काम नहीं हुआ क्या?
नहीं काम ही नहीं हुआ, ये लोग पता है कंप्लेन लिखने को तैयार ही नहीं है।
ये क्या कह रहा है भाई, क्या कह रहा है वो पुलिस वाला?
वो जो पुलिस वाला है ना वो मेरे से कह रहा है कि ये लोग ना कोई और बहुत जरूरी इंपॉर्टेंट केस में काम कर रहे हैं, तो ये लोग गैंग के साथ कोई पंगा नहीं लेंगे अभी।
ठीक है, अबे यार तो तूने बोला नहीं भाई, हमारी इतनी सारी गाड़ियां तो हम क्या करें भाई?
मैंने पता है उसको सारी चीजें बताई, लेकिन वो पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि तैयार ही नहीं है, कंप्लेन लिखेगा ही नहीं वो हम लोग की।
हद है भाई, फिर क्या करें यार, कुछ समझ में नहीं आ रहा। अगर ये कंप्लेन नहीं लिखेंगे तो हमें खुद करना पड़ेगा कुछ।
यार खुद ही कुछ करना पड़ेगा, एक काम करो ना, ओम को कॉल कर लो, ओम शायद पता वता लगा ले गाड़ी का कुछ।
एक काम करते हैं, ओम को बाद में कॉल करेंगे, उसी एरिया में चलते हैं। तूने भाई देखा तो था ना कौन से गैंग वाले आए थे गाड़ी चोरी करने?
आ, हाँ उनके कपड़े से जो है मैंने पहचान तो ली थी कौन सी गैंग है।
तो फिर ठीक है, तू गाड़ी में बैठ। गाइज उसी एरिया में चलते हैं, किसी ना किसी से देखो हमें पता तो ज़रूर लग जाएगा। और पुलिस वाले पता नहीं कौन से काम में बिजी है। देखो अक्सर लॉस सैंटोस में ऐसा ही होता है भाई, ये लोग केस लेते ही नहीं है। हद है यार, मतलब गाड़ियाँ चोरी हुई है, कोई छोटा केस थोड़ी है, एक गाड़ी चोरी थोड़ी हुई है भाई, इतनी सारी एक्सपेंसिव कार थी, सारी चोरी कर ली गैंग वालों ने। एक दो होती तो हम खुद ही इग्नोर कर देते, और अब सारी गाड़ियाँ गायब हो चुकी हैं यार, और वो भी नई सुपर कार्स।
हद है यार, कुछ ना कुछ खुद ही करना पड़ेगा। बाद में अगर कोई पंगा होगा तो बोल देंगे भाई पुलिस वालों से हम खुद कंप्लेन लिखाने आए थे, तुम लोगों ने कुछ किया ही नहीं, इसीलिए हम लोगों ने खुद ही कर लिया जो सही लगा। तो अभी हम लोग यार अपने कार शोरूम की तरफ आ चुके हैं। अभी मैं ना गाड़ी देख इसी एरिया में घुमा रहा हूँ, जहाँ भी तुझे वो बंदा दिखाई दे मेरे को बता देना उस गैंग के बंदे, ठीक है ना?
ठीक है, ठीक। और एक मिनट एक मिनट, ये जो देखो कार के पास जा रहा है बंदा।
ओके यही है क्या?
हाँ हाँ, ए- इसी टाइप के कपड़े पहने थे।
कोई दिक्कत नहीं है, मैं गाड़ी साइड लगा रहा हूँ, इसको जाने दे पहले, इसका पीछा करते हैं। एक मिनट, ये बच के जाएगा कहाँ पे? वो जा रही गाइस उसकी कार। इसको ना कोपचे में चल के कहीं पकड़ते हैं। यहाँ तो देखो आसपास बहुत सारे गैंग के हैं, लफड़ा हो जाएगा यहाँ।
हाँ हाँ, आगे जाके पकड़ते हैं इसे।
आगे जाके देख मैं गाड़ी लगाऊंगा, तू फटाक से इसे गाड़ी में से उतारियो, भाग ना जाए।
ठीक है ठीक है।
गाइस अगर इसको शक हो गया ना तो ये गाड़ी दौड़ा देगा, सीधे अपने गैंग एरिया में पहुंच जाएगा, फिर पकड़ना मुश्किल है। भाई क्या सीन है भाई, एक मिनट,
ये गैंग वाले कब से ट्रैफिक रूल मानने लग गए?
अबे दो लोग हैं भाई, एक नहीं है
अबे वो लग रहा है इसका ड्राइवर था।
भाई, तो दो लोग हैं, पर चल कोई दिक्कत की बात नहीं है, निपटा देंगे एक को, तो एक को ही पकड़ना है वैसे भी। भाई क्या सीन है यार, चल क्यों नहीं रहे लोग?
क्या ट्रैफिक लाइट आगे लगी है, रेड लाइट बिल्कुल।
वही आगे ग्रीन हो चुकी है भाई, क्यों नहीं बढ़ा रही है?
क्या पता क्या सीन है इसका।
अबे चल भाई क्या सीन। अरे यार गाड़ी में से मत उतरना तू।
अरे यार,
एक तो सारे लोग यहाँ पे बदमाशी करनी। देखो गाइस एक बंदे ने गाड़ी मोड़ दी, मैं भी एक काम करता हूँ, वो देखो गाइस आगे निकल गया। एक काम करता हूँ उसका पीछा करता हूँ, बहुत सही, रोक लूँ उसे।
एक मिनट थोड़ा सा आगे और जाने फिर साइड में इसको दबोचते हैं। एक मिनट यार, रेड लाइट आ रही है फिर से।
अरे यार चल चल रहा है चल रहा है चल, अबे रोकना पड़ेगा, गैंग एरिया में जा रहा है वो।
अबे वही तो एरिया में जा रहे हैं अपने। गाड़ी लगा लो इसकी साइड में थोड़ा सा।
चल रोक लिया रोक लिया रोक लिया मैंने, बहुत सही, उतार उतार गाड़ी में से उतार इसे, गाड़ी में से उतार, पकड़ इसको, उसको तू पकड़, उस, इसको मैं पकड़ रहा हूँ, निकल उसको उतार, निकल यहाँ से, निकाल उसको बेटा, जल्दी से, भागने की जरूरत नहीं है, जल्दी से बता, बहुत सही, फटाफट से बता दे गाड़ियाँ कहाँ रखी है तुम लोगों ने, गाड़ियाँ चोरी करके, मुझे पता है गाड़ी इसकी तो ऐसी की तैसी, पकड़ना पड़ेगा यार इसको, मार भी तो नहीं सकते।
ठीक है ठीक। भाग रहा है ये।
एक काम कर तू इसका पीछा कर, मैं गाड़ी लेकर आ रहा हूँ।
ठीक है ठीक है ठीक है।
हद है गाइस, भाग रहा है यार, जैसे मैंने गन निकाली, जैसे मैंने गाड़ियों के बारे में पूछा, सीधे भागना स्टार्ट कर दिया। कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा दूर तक गाइस जा नहीं पाएगा। उसके एक बंदे को तो हम लोगों ने यहीं पकड़ के दबोच लिया, सीधे अपनी गैंग वालों के पास जा रहा था यार वो। ओके किधर गए यार ये लोग, मेरे को देखना पड़ेगा। ये देखो यहाँ पर लड़ा, अबे क्या लफड़ा चल रहा है, और भी गैंग के बंदे आ गए।
अरे बहुत बंदे आ गए इधर आसपास।
चल कोई दिक्कत नहीं, तू एक काम कर, निकलते हैं यहाँ से फटाफट से, आके गाड़ी में बैठ। अरे यार उनसे लड़ाई मत कर, जल्दी गाड़ी में बैठ।
चलो चलो चलो।
गाइस जल्दी से बैठ निकलते हैं यहाँ से।
चलो चलो मैं पीछे बैठ गया।
गाइस अभी फटाफट से यहाँ से निकलना पड़ेगा। पीछे के साइड सन्नी बैठ गया है। क्या बताया फिर उसने?
यार कुछ बताया तो नहीं उस, वो कह रहे तुम बचोगे नहीं, हमसे पंगा ले रहे बस।
अरे यार अब कैसे पता लगेगा गाड़ियाँ कहाँ हैं?
वही तो सीन है यार, या तो पता है एक काम हम लोग कर सकते हैं,
क्या काम करे बता
जो ये गैंग है ना इनके मेन एरिया में अगर हम लोग चलें तो।
भाई। वहाँ ना बहुत सारे गैंग के बंदे होंगे, पता नहीं क्या सीन होगा वहाँ पे, तो लड़ाई हो जाएगी तगड़ी वाली।
यार लड़ाई तो होगी पर गाड़ियां अगर वापस नहीं मिली तब बहुत दिक्कत होगी अपने को।
चल ठीक है फिर यही करते हैं, गैंग एरिया में चलते हैं, जो होगा देखा जाएगा। वहीं चल के बंदों को पकड़ते हैं, किसी ना किसी से तो पता चल ही जाएगा गाड़ियों का।
हाँ हाँ यही करते हैं, चलो वेपन वगैरह तो है ना तुम पे सारे?
हाँ वेपन्स वगैरह तो है मेरे पास, फुल तैयारी के साथ आया हूँ।
चलो फिर।
सो गाइस अभी अपने पास कोई ऑप्शन नहीं है, उस बंदे ने तो बताया नहीं, वहीं चलते। एक मिनट,
ये देखो देखो एक बंदा आ रहा है पीछा करते हुए।
एक सेकेंड, इसकी दो निकल यहाँ से। पूरा का पूरा गैंग एरिया गाइस, एक दो गैंग नहीं है यहाँ कई। एक सेकेंड भाई, और आ रहे हैं क्या? नहीं और नहीं आ रहे, इसको तो निपटा दिया। आजा आजा,
आ रहे आ रहे उस साइड से देखो पीछे।
आने दे, कोई दिक्कत नहीं, आने देने, पता लग गया कि हम लोग यहीं पे है ना, कोई दिक्कत नहीं है, तू बैठ।
हाँ चलो फिर चलो।
आने दे, जितने बंदे आ रहे हैं वो आ रहे देखो सामने से, निकल यहाँ से। खत्म कर दिया इसको तो। एक काम कर दो ना, गाड़ी को साइड में लगा के ना पहले देखते हैं यहाँ पे, ठीक है?
हाँ।
गाड़ी को साइड में लगाते हैं गाइस, क्योंकि ये थार बुलेट प्रूफ नहीं है एंड मैं नहीं चाहता इसमें गोलियाँ गोलियाँ वगैरह लग जाए। गन मैंने हाथ में निकाल ही ली है। ओके, जो भी बंदा दिखेगा ना सबको ख़त्म करना है, क्योंकि ये गैंग वाले बंदे हैं भाई, बहुत बड़े क्रिमिनल्स हैं। इन्हें मार के वैसे भी पुलिस वाले नहीं आने वाले, और पुलिस वैसे भी बिजी है, इस चीज़ का फ़ायदा है, तो हम लोग आसानी से सबको ख़त्म कर सकते हैं। और ये देखो एक सेकेंड, मेरे पास सप्रेसर वाली गाइस कोई ना कोई गन तो होनी चाहिए।
अरे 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 बहुत सारे बंदे आ रहे हैं,
अब ये कहाँ से आ गए?
पता नहीं कहाँ से आ गए एकदम से ये लोग।
अरे यार तो पता लग गया लग रहा है इन्हें, कोई दिक्कत नहीं है।
वही तो।
एक बंदा खड़ा था, मैं सप्रेसर वाली गन निकाल रहा था ताकि उन्हें पता ना लग जाए। और वो देखो गाइस लाइन से, कोई दिक्कत नहीं है, तो पीछे के साइड से जा, मैं यहाँ देखता हूँ इन लोगों को।
मैं पीछे की साइड जा रहा हूँ, ठीक है, पीछे से भी बंदे आ रहे हैं।
आज यहाँ देखो गाइस कोई एक गैंग नहीं है, ये पूरा का पूरा ना गैंग एरिया है। बेलास गैंग वाले यार, और वो देखो छत पे ही चढ़ा है बंदा। अरे यार निकल भाई यहाँ से भाई, मैं ना एनिमल्स को मारना नहीं चाह रहा हूँ, ये डॉग्स वगैरह ना, पर क्या करिए गैंग वाले ही हैं, इनके फुल ट्रेन वाले डॉग्स हैं ये। अगर उसे नहीं मारा ना तो भाई वो अपने को निपटा देगा बहुत बुरी तरीके से। ओके कुछ और गैंग के बंदे आ रहे हैं, निकल यहाँ से। देखो गाड़ियाँ पक्का इन्हीं लोगों ने चोरी की, अगर गाड़ियाँ इन लोगों ने चोरी नहीं की होती ना तो ये लोग आकर अटैक नहीं करते। और अभी मुझे गोलियों की आवाज़ तो आ रही है कहीं से, सन्नी भी पीछे की साइड गया था। एक मिनट, ये कहाँ भाग रहा है भाई? गाड़ी लेकर कहीं तो भाग रहा है। ये देखो, वो देखो गाइस पीछे का साइड सन्नी है। एक मिनट, गाड़ियों से दूर हटना पड़ेगा। और बंदे कहाँ पे है?
बंद, वो देखो एक भाग रहा है। जब इनको भाई पता चल जाता है ना कि कोई खतरनाक बंदा आ चुका है इनकी गैंग की बैंड बजाने, तो ये लोग भागना चालू कर देते हैं। और ये देखो सबसे पहले गाइस मैं इस बंदे की गाड़ी को यहाँ पे उड़ाने वाला हूँ क्योंकि इसने हमें परेशान किया है। निकल यहाँ से। और गाइस पता लग गया है कि ज़्यादातर ये काम बेलास गैंग का ही है क्योंकि गाड़ी चोरी का काम यही लोग करते हैं, आप लोग को पता होगा। और एक मिनट भाई, मुझे लगता है इन लोगों ने अपने और बंदों को बुला लिया क्या। अबे भाई तुम लोग कहाँ से आ रहे हो यार? एक मिनट भाई, बेलास गैंग के और बंदे आ चुके हैं, तुम लोगों ने देख ही लिया। इन लोगों ने आते ही भाई यहाँ पर तबाही मचा दी और गाड़ियां यहाँ पर आ चुकी हैं। ये देखो भाई कुछ भी हो जाए हम लोग जाने वाले नहीं है और पुलिस यहाँ पर आएगी नहीं। ये देखो भाई यार, एक तो ये गाड़ी वाले निकल यहाँ से। गाइस जितने भी गैंग वाले बंदे आ रहे हैं ना, पहले तो इन्हें निपटाना पड़ेगा। मेरे पास आरपीजी है, मैं इसका इस्तेमाल करना नहीं चाह रहा था क्योंकि आरपीजी का इस्तेमाल होगा तो पुलिस तुरंत आएगी कि अबे भाई क्या सीन है यार, कितने डॉग्स हैं भाई लोगों के पास, कितने डॉग हैं। मारना नहीं भी चाहो तब भी मारना पड़ रहा है। और ये देखो आरपीजी से गाइस साइकिल के टुकड़े हो चुके हैं। निकल यहाँ से, निकल तेरी तो। गाइस मुझे लगता है इस एरिया से निकलना पड़ेगा। गाड़ी गाड़ी तो हम लोग बाद में ढूंढ लेंगे, पर अभी अगर यहाँ रहे तो बहुत तगड़ा पंगा हो जाएगा। मैंने थार को कहाँ लगाया था, पहले मेरे को फटाफट से अपनी थार के पास चलना है क्योंकि अभी अभी मैंने गलती से यार यहाँ पर आरपीजी यहाँ पर आरपीजी चला दी और इससे क्या होगा, पुलिस तुरंत यहाँ पर आएगी कि बहुत तगड़ा कोई गैंग वॉर चल रहा है और पीछे से गोलियों की आवाज़ सुन रहे हो तुम, बहुत ज़्यादा गोलियों की आवाज़ आ रही है। सन्नी इस साइड में को वो देखो, निकलो यहाँ से। पीछे से गाइस से मार रहे थे। अच्छा रहा मैं टाइम पे आ गया। अबे मैंने कार कहाँ खड़ी कर दी अपनी? अबे निकलते हैं यहाँ से भाई, पंगा हो गया तगड़ा वाला, गाड़ी बाद में देख लेंगे।
हाँ पता है, और भी बंदे आए थे पीछे से गाड़ी लेके।
मैंने देखा भाई थार कहाँ लगा दी, मैं वो देख रहा हूँ।
यार इधर ही पीछे की साइड कहीं लगाई थी शायद।
निकलते हैं भाई, निकलते हैं, बहुत तगड़ा ब्लास्ट हुआ है। वो रही वो रही सामने अपनी थारा, जल्दी जल्दी से निकलते हैं।
चलो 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 चलो।
गाइस गाड़ियां तो हम लोग ढूंढ कर आएंगे, इन्हें पता लग गया होगा कि गाड़ियां ना इन लोगों ने भाई बहुत गलत बंदों की चोरी कर ली है। हम लोग दोबारा यहाँ पर आएंगे, किसी ना किसी गैंग वाले को पकड़ेंगे, गाड़ियां तो हम लोग लेकर रहेंगे और अगर गाड़ियां नहीं मिली ना तो वसूलेंगे गाड़ियों के पैसे। और ये देखो गाइस और भी गैंग वाले आ रहे हैं, पर अभी अपने पास टाइम नहीं। और पुलिस के सायरन की तुम्हें आवाज़ आ रही होगी। गाइस पुलिस यहाँ पर आ चुकी है, मैंने बोला था ना, मैंने आरपीजी चला दी यार गलती से, गुस्सा आ गया था भाई उन लोगों पे, आरपीजी चला दी और आरपीजी चलाकर मैंने गलती कर दी यार। गोलियों से कोई पंगा नहीं हो रहा था क्योंकि गैंग वाले अक्सर गोलियां चलाते ही रहते हैं, पर जो आरपीजी से पंगा हुआ है वो बहुत ज्यादा तगड़ा हो गया। तो फटाफट से यहाँ से निकलना पड़ेगा, जल्दी से निकलते हैं अभी सैंडी शोर्स की तरफ, गाड़ी हम लोग बाद में ढूंढेंगे। तो अभी गाइस मैं उस गैंग एरिया से काफी ज्यादा दूर आ चुका हूँ और मैंने रास्ते में यार सन्नी को उतार दिया था क्योंकि अपनी डिफेंडर कार शोरूम पे ही थी, हम लोग भूल गए थे। तो सन्नी को मैंने फिलहाल यार डिफेंडर लेने भेजा था और अभी मेरे पास उसका कॉल आया, बोल रहे हैं उसके दोस्त ने हमारे लिए घर देखा है सैंडी शोर्स में, तो फिलहाल हम लोग उसे रेंट पे लेकर रह सकते हैं और लोकेशन भी काफी सही बता रहा है, वहां पे पुलिस का भी कोई पंगा नहीं होगा। एंड फिलहाल गाइस हमें कोई ना कोई घर तो चाहिए था ताकि हम लोग डॉन से बच के रह पाए।
डॉन का एक बार पंगा खत्म हो गया ना, फिर कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो गाइज अभी ना मुझे जल्दी से सैंडी शोर्स निकलना पड़ेगा। मैंने सन्नी को भी वहीं पे बुला रखा है। फटाफट से गाइज सैंडी शोर्स चलता हूँ। उसने मेरे को फोन पे लोकेशन तो भेज दी है, और ये लोकेशन ना गाइज हाईवे से थोड़ा अंदर है, तो वहाँ चल जाएगा यार। मैंने आसपास वहाँ काफ़ी सारे घर देखे हैं एंड हम उस एरिया में कई बार गए हैं। तो चल के फटाफट से घर देखते हैं, अगर पसंद आ जाता है तो हम लोग उस घर को अभी भी खरीद सकते हैं यार। अपने पास पैसा काफ़ी ज़्यादा है, थार के अंदर पैसा है, और सन्नी जो डिफेंडर लेकर आ रहे हैं ना उसके अंदर भी बहुत ज़्यादा पैसा भरा है। तो अभी मैं यार अपनी थार को लेकर सैंडी शोर्स पहुंच चुका हूँ और गाइस जो लोकेशन अपने को पता लगी थी मैं वहीं पहुंचने वाला हूँ। मेरे को लग रहा है कि जो बड़ी सी यहाँ पर कपड़ों की शॉप नहीं है उससे मेरे को लेफ्ट मुड़ना है। लोकेशन तो गाइस देखो वहीं की दिखा रहा है। एंड मैंने सन्नी को बोल दिया था कि यार उस बंदे से कह देना कि तू भाई घर के बाहर ही रहे, तभी पता लगेगा, क्योंकि लाइन से यहाँ पर बहुत सारे घर हैं। ओके गाइस कपड़ों की शॉप तो यहाँ पे है, देखो एक बहुत बड़ा सुपरमार्केट टाइप का। इससे लेफ्ट मुड़ना था ना, मतलब ये रहा यहाँ से, तो यहाँ से लेफ्ट मुड़ते हैं एंड देखना पड़ेगा। एक मिनट एक मिनट पहले इसी को, भाई तू चला जा पहले यार, हद है यार, क्या देख रहे हो भाई। इस साइड में भी इतने बड़े बड़े ट्रक वाली गाड़ियाँ चल रही है, वो देखो भाई ट्रैफिक ही लगा लिया है। एक मिनट गाइस, मुझे घर के बाहर एक बंदा नजर आ रहा है, यही तो नहीं है? एक मिनट पहले मैं काम करता हूँ, गाड़ी को साइड लगाता हूँ। और इस एरिया के लोग देखो कितने खतरनाक हैं, कोई गाड़ी बैक करने को तैयार ही नहीं है, एक दूसरे से टक्कर लड़ा रहे हैं। और देख रहे हो किस टाइप की गाड़ियां चलती हैं सैंडी शोर्स में, बड़े बड़े टायरों वाली। और वो देखो कहाँ उसने गुस्सा रखी है। हेलो भाई, तेरी सन्नी से बात हुई थी क्या? ओके बोल रहा है हाँ भाई मैंने बात की थी। ठीक है, तो घर कौन सा, ये पीछे वाला घर है क्या? ओके तो ठीक है भाई, मैं एक काम करता हूँ, घर के अच्छे से देख लेता हूँ, और अगर पसंद आएगा तो मैं सनी को बोल दूंगा, प्राइस वगैरह वो डिसाइड कर लेगा, ठीक है ना। ओके तो बोल रहा है ठीक है भाई तुम गा के घर देख लो, पैसे वगैरह की बात उससे कर लेगा। और मुझे लगता है ये घर काफ़ी टाइम से बंद है। यहाँ देख रहे हो कितने ज़्यादा पेड़ वेड़ है भाई, पूरे झाड़ खड़े हुए हैं यार, इधर तो साफ सफाई करवानी पड़ेगी। एंड वो देखो अपनी थार को देख रहा है भाई, कुछ भी बोलो अपनी गाड़ी है तो गाइस बहुत ज़्यादा प्यारी है। एंड ये वाला घर है, देखो इस साइड में ना ऐसे बहुत सारे घर है लाइन से। देखो ये सामने वाला थोड़ा बड़ा है बट यार कोई दिक्कत नहीं है, इसी घर को देखते हैं। ओके आ, घर के अंदर मैं आ चुका हूँ भाई, वन बी एच के लग रहा है मेरे को, छोटा सा ही घर है ये। ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, फटाफट से अंदर चलते हैं। ये पैसे ड्रग ये सब किसके हैं भाई? ये पैसे वगैरह किसने रखे हैं यहाँ पे? हद है भाई, ये इस घर के ओनर के हैं क्या? देखो मैं पैसे नहीं लेने वाला, बट मुझे उस बंदे को बताना पड़ेगा। ओके भाई वो अपनी कार देखने में ही लगा हुआ है, हद है यार। हेलो भाई, घर तो देख मैंने देख लिया, वन बी एच के थोड़ा छोटा है पर काम चल जाएगा। पर कमरे के अंदर एक ब्रीफ केस भर के पैसे रखे हैं और काफी सारे और भी पैसे हैं। ओके हमारे पैसे हैं वो, ठीक है अच्छा भाई ये बोल रहा है कि सन्नी ने इसको दिए थे और इसने अंदर आकर रख दिए, मतलब डिफेंडर में पैसे ही नहीं है। चल ठीक है भाई, देख घर मेरे को पसंद आ गया, हम इस घर को रेंट पे लेने को तैयार हैं। गाइस बोल रहा है कि सनी ने इसको पैसे दिए थे डिफेंडर से निकाल के, मतलब इसीलिए उसने कार शोरूम पे डिफेंडर को लगा दिया था क्योंकि उसके अंदर पैसे नहीं थे। एंड जो अंदर पैसे रखे हैं गाइस वो अपने ही पैसे हैं भाई जो डिफेंडर के अंदर थे। हद है यार, मुझे तो लगा घर के साथ फ्री में मिल रहे हैं, पर जो ड्रग वगैरह हैं वो यहाँ के ऑनर के हैं, चलो वो हटा दूंगा मैं। फिलहाल गाइस देखो इस घर को हम लोग रेंट पे ले ले रहे हैं, कुछ टाइम के लिए हम लोग यहीं पे रहेंगे, कोई शक भी नहीं करेगा क्योंकि छोटा सा घर है, सैंडी शोर्स में ऐसे बहुत सारे घर रहते हैं, तो हम लोग आराम से इस घर पे रह सकते हैं। एंड यहाँ पे शिफ्ट कर लेंगे, मैं अपनी टीम को ही बता दूंगा। सन्नी भी शायद यहाँ पे आने ही वाला होगा, हम लोग लूना ओम सबको बुला लेंगे। और एक मिनट, घर के पीछे भी तो काफ़ी ज़्यादा जगह है ना। हाँ काफ़ी ज़्यादा जगह है यार, इस साइड में हम लोग अपनी पार्किंग बनवा सकते हैं इन सबको हटा के, यहाँ पार्किंग वगैरह लगा सकते हैं। वैसे किसी ने फार्म छोटा सा बना रखा है, कोई दिक्कत नहीं है। फिलहाल गाइस हम लोग इसको अपनी पार्किंग बना लेंगे। बाकी चलो ठीक है गाइस, इस वाले video को अपन लोग यहीं पे एंड करते हैं। I hope आप लोग को मजा आया, अगर मजा आए तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर देना, कमेंट करके यार जरूर बताना आप लोग को video कैसा लगा। बाकी मैं आप लोग से मिलता हूँ नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।